हेलो फ्रेंड्स, सावन का महीना 14 जुलाई से शुरू होकर 12 अगस्त तक चलेगा, जिसमें भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए सोमवार का व्रत रखने का खास महत्व होता है। 2022 में सावन का पहला सोमवार 18 जुलाई को पड़ रहा है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि सावन के पहले सोमवार का व्रत रखने के दौरान कैसी डाइट लेनी चाहिए। इसके साथ ही उन चीज़ों के बारे में भी जानेंगे जिसे सावन के सोमवार के व्रत में नहीं खाना चाहिए। सावन के व्रत में कैसी डाइट लें। सावन के पहले सोमवार के व्रत की शुरुआत आपको भगवान शिव की पूजा से करनी चाहिए। आप सुबह स्नान करें और फिर मंदिर जाकर भगवान शिव को जल चढ़ाएं। इसके बाद ही सावन के व्रत की शुरुआत करें। आप सोमवार के व्रत की शुरुआत पानी और मिश्री के साथ कर सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं कि सावन के सोमवार के व्रत में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं। सावन के सोमवार व्रत में फलाहार का ही सेवन किया जाता है, जिसमें आप लौकी, अरबी, आलू, कद्दू जैसी सब्जियों का सेवन कर सकते हैं। ये सभी सब्जियां व्रत के दौरान दौरान एनर्जी देती है और पेट के लिए भी फायदेमंद होती है। सावन के पहले सोमवार व्रत में खाए ये फल। सावन सोमवार के व्रत में आपको ऐसे फलों का सेवन करना चाहिए जो फाइबर दे और इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने वाला विटामिन सी भी दे। इसके लिए आप पहले सोमवार के व्रत में संतरा, अनार, केला, सेब आदि फल खा सकते हैं। पहले सोमवार के व्रत में खाए ये ड्राई फ्रूट्स। व्रत के दौरान शरीर को एनर्जी और ताकत दोनों मिलनी चाहिए, जिसके लिए ड्राई फ्रूट्स का सेवन जरूर करें। आप शाम के स्नैक्स के रूप में बादाम, अखरोट, काजू, किशमिश जैसे ड्राई फ्रूट्स सोमवार व्रत डाइट में खा सकते हैं। सावन सोमवार व्रत के दौरान ले ये हेल्दी ड्रिंक्स। सावन सोमवार व्रत की डाइट में आपको हेल्दी ड्रिंक्स जरूर शामिल करनी चाहिए, क्योंकि इस दौरान गर्मी का मौसम शरीर में पानी की कमी कर सकता है, जिससे चक्कर और कमजोरी हो सकती है। इसलिए आप दिन में सात से आठ गिलास पानी जरूर पिए। इसके साथ ही नारियल पानी, नींबू पानी का भी सेवन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं अब कि सावन सोमवार व्रत में क्या नहीं खाए। तो हमेशा सावन के सोमवार व्रत में खाली पेट चाय बिल्कुल भी नहीं पिए। लंबे समय तक खाली पेट भी नहीं रहना चाहिए और तला भुना ज़्यादा खाने से बचना चाहिए। Thanks for watching. Please like, share and subscribe.